नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में करने वाले हैं nagvanshi shasan vyavastha को। इसके पहले हमने मुंडा शासन व्यवस्था करा था। यहाँ पे हम शासन व्यवस्था को आपको एक ही जगह पे इतनी सारी शासन व्यवस्थाएं हमें पढ़नी है, किस किस जनजाति की है आपको एक जगह पे मैं आपको बता दूंगा और इससे आपके 16 प्रश्न ऐसे ही बन जाएंगे। साथ ही साथ इसमें हम लोग डिटेल में nagvanshi shasan vyavastha को करने वाले हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में यह पीडीएफ अवेलेबल है, इसलिए दोनों ही मीडियम के छात्र इसका आनंद उठा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर सकते हैं और लाइक शेयर कर सकते हैं ताकि मुझे पता लगे कि आप इस वीडियो को पसंद किया आपने या नहीं किया। देखिए, सबसे पहले शुरुआत करते हैं। झारखंड का इतिहास के सिलेबस में है ये जीएस पेपर टू jpsc का सिलेबस, जीएस पेपर टू जो प्रीलिम्स का सिलेबस है ये उसमें है। साथ ही साथ jssc cgl उत्पाद सिपाही, झारखंड जेई की हम बात करें या झारखंड के किसी भी एग्जाम में जिसमें झारखंड जीके है, सभी एग्जाम में रहता है, तो आपके सिलेबस में ये सवाल बनेगा ही बनेगा, इससे सवाल भी आते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें तो एक ब्रीफ आइडिया ले लें कि ये सारी शासन व्यवस्थाएं हैं। मुंडा शासन व्यवस्था, nagvanshi shasan vyavastha, पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था, माझी परगना शासन व्यवस्था, मुंडा मानकी शासन व्यवस्था, ढोकलो शहर शासन व्यवस्था और जातीय पंचायत शासन व्यवस्था। ठीक है, तो आखिर ये किसकी है जाति हम लोग जान लें। तो मुंडा शासन व्यवस्था की हम लोग बात करें कौन सी जनजाति की है, तो नाम से ही पता लग रहा है, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बात किया था, मुंडा। तो मुंडा जनजाति की यह शासन व्यवस्था है। मुंडा जनजाति झारखंड की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है, आपको ये याद होना चाहिए। ठीक है, तो मुंडा जनजाति झारखंड की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है। यदि हम लोग परसेंटेज की बात करें तो इसकी परसेंटेज आपको मिलेगा 14.56% झारखंड में इसकी आबादी है। आप पूछोगे कि सर ये तीसरी है तो पहली और दूसरी कौन सी है? तो पहली है संथाल। झारखंड की सबसे जो बड़ी जनजाति है वो संथाल जनजाति है और यह संथाल जनजाति की जो शासन व्यवस्था है उसे कहते हैं माझी परगना शासन व्यवस्था। तो ये माझी परगना जो है वो संथाल की है और इसकी परसेंटेज कौन सी कितनी है तो 35%। ठीक है, इसकी पीडीएफ आप टेलीग्राम जो Analyze4u app है उसमें आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो आप जरूर इसलिए Analyze4u app download कर लीजिएगा, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो इतना हमने देख लिया। उसके बाद सर पहली तो हमने बता दी कि संथाल है, तीसरी भी हमने बता दी मुंडा है, तो दूसरी जनजाति झारखंड की सबसे बड़ी कौन सी है तो वो क्या है, तो उरांव है। ठीक है, और उरांव की जो हम लोग शासन व्यवस्था को बोलते हैं पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था, ये उरांव की जो है शासन व्यवस्था है। तो हमने देख लिया इसको और इसके पर जो पॉपुलेशन है वो है 18.14%, आपको याद होनी चाहिए। उसके बाद है nagvanshi shasan vyavastha, जिसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो ये नागवंशियों की शासन व्यवस्था है, इसकी तो पूरी हम लोग हिस्ट्री आज देखने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद है मुंडा मानकी शासन व्यवस्था, तो ये आपको हो जनजाति की शासन व्यवस्था है। ठीक है, उसके बाद है ढोकलो सौर शासन व्यवस्था, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपकी खड़िया खड़िया की यह शासन व्यवस्था है। उसके बाद जातीय शासन व्यवस्था जो है जातीय पंचायत, जिसमें से दो सवाल आते हैं JPSC में। तो ये इसमें बहुत सारे शासन व्यवस्था है, बहुत सारी जनजाति इसमें है, जिसको हम लोग डिटेल में अलग अलग करके पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और सबसे पहले nagvanshi shasan vyavastha की बात करें कि मैप में सर ये nagvanshi shasan vyavastha था कहाँ, ठीक है। तो आप ये इंडिया का मैप देख पा रहे हैं और यहाँ पे nagvanshi shasan vyavastha आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपको जो बंगाल का कुछ एरिया और जो झारखंड का कुछ एरिया और बिहार उस टाइम में सेम था, झारखंड, बिहार और बंगाल का कुछ एरिया जो है यहाँ पे आपको nagvanshi shasan vyavastha मिलेगी। और इसके बगल में ही आपको देखेंगे कलचुरी यहाँ पे थे, तो कलचुरी के साथ नागवंशियों की बहुत लड़ाई हुई थी, उसको भी हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। तो आपने मैप में देख लिया और इसकी कहानी है बहुत इंपॉर्टेंट कि नागवंशियों में बहुत सारे शासक हुए जिनका टाइटल था राय, मगर नागवंशी में एक शासक हुए जिनका नाम क्या था, तो भीमकर्ण नाम था। उसकी हम लोग कहानी पढ़ेंगे। वो जो कर्ण की जो उपाधि उन्हें मिली वो यही कलचुरियों की, जो उन्होंने कलचुरी से लड़ाई लड़ा, तो कलचुरी जो शासक थे उनका उपाधि, उनका जो टाइटल कर्ण हुआ करता था, उन्हीं से प्रेरणा लेकर इन्होंने भीमकर्ण जो कि एक नागवंशी शासक था उसने अपनी उपाधि कर्ण की ले ली। आपको समझ में नहीं आया होगी बात, हमने ऐसे ही ले लिया बात, ठीक है। तो हम लोग डिटेल में एक एक करके समझेंगे, टेंशन मत लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं बिल्कुल जीरो लेवल से। सबसे पहले करें बात कि nagvanshi shasan vyavastha की शुरुआत कैसे हुई। देखिए, इसके पहले हमने मुंडा शासन व्यवस्था की बात करी थी। यहाँ पे मैं बात करूं तो मुंडा शासन व्यवस्था जो है, मुंडा शासन व्यवस्था में रिसा मुंडा ने मुंडा की जो है यहाँ पे बहुत अच्छी स्थिति कर दी हमारे झारखंड में, और सुतिया पाहन को जो है उसका हेड बनाया। तो सुतिया पाहन जो है मुंडा शासन व्यवस्था का पहला राजा था, ठीक है। उसके बाद मुंडा शासन व्यवस्था का जो अंतिम राजा हुआ वो था मदरा मुंडा। क्या नाम था? मदरा मुंडा। तो ये मुंडा शासन व्यवस्था का अंतिम राजा था, जी हाँ अंतिम राजा। और यही मदरा मुंडा का जो बेटा बनेगा, जो कि एक दत्तक पुत्र है, दत्तक का मतलब होता है एडॉप्टेड सन, मतलब कि दत्तक लिया गया है, एडॉप्टेड आप समझ गए होंगे बात। तो मदरा मुंडा का जो एडॉप्टेड सन था वो था फनी मुकुट राय। कौन था? फनी मुकुट राय। और इसी फनी मुकुट राय ने जो है नागवंश शासन की व्यवस्था, नागवंशियों की यहाँ पे जो है नींव डाली। कैसे डाली? तो इसकी कहानी बहुत रोचक कहानी है। देखिए, हम बात करें तक्षक नाग आपने पढ़ा होगा कभी ना कभी, ठीक है, और एक आपने नाग पढ़ा होगा पुंडरीक, ठीक है। तो यहाँ पे उसी की कहानी है जिस पे हमने बात करना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पुंडरीक नाग। तो पुंडरीक एक नाग थे और इनकी जो पत्नी थी उसका नाम था पार्वती, मतलब फनी मुकुट राय की माँ, ठीक है। तो फनी मुकुट राय के जो माता पिता थे, असली माता पिता कौन थे? तो पुंडरीक एक नाग और पुंडरीक एक नाग और इसकी माता का नाम, फनी मुकुट राय की माता का नाम पार्वती, जो कि वाराणसी की रहने वाली थी, वाराणसी की रहने वाली थी पार्वती। तो दोनों का विवाह हुआ था। पुंडरीक ने नहीं बताया था कि वो नागवंश है, वो नाग है, नहीं बताया था उन्होंने, ठीक है। तो दोनों का विवाह हुआ। उसके बाद जो है जब पार्वती को पता चल लगा, ठीक है, कि ये एक नाग है, ठीक है, तो उसके बाद जो है पंडितों ने कहा एक काम करिए, आपको पुत्र की प्राप्ति होगी, आप जगन्नाथपुरी जाइए, वहाँ पे पूजा पाठ करिए, आपको जरूर जो है जो है आपको पुत्र की प्राप्ति होगी। ऐसी किंवदंती है, मतलब ऐसी कहानी है, ठीक है। अब उसके बाद ये लोग जो है पार्वती और पुंडरीक नाग जो है वो जाते हैं कहाँ, जगन्नाथपुरी। और जगन्नाथपुरी जब वो जाते हैं उसके बाद लौटते समय उनको जो है एक पुत्र की प्राप्ति होती है पिठोरिया जगह में। पिठोरिया रांची के निकट आपको एक जगह मिलेगी, ठीक है। उसी जगह पे जो है पार्वती जो है उसे प्रसव पीड़ा होती है और वहाँ पे वो पुत्र को जन्म देती है और उस पुत्र का नाम फनी मुकुट राय है। अब यहाँ पे जैसे ही वो जन्म देती है, प्रसव पीड़ा के कारण जो है ऐसा हालांकि कई बुक्स में ये लिखा है कि वो सती हो जाती है, मतलब पार्वती की मृत्यु हो जाती है, उसकी माता की मृत्यु हो जाती है। और जो उसके पिता थे, फनी मुकुट राय के जो पिता थे जो कि एक नाग थे, और वो नाग वेश में आ जाते हैं और उस फन फैलाए हुए, फन फैलाए हुए इस तरह से फन फैलाए हुए वो यहाँ पे बीच में अपने जो जो बेटा है उनका फनी मुकुट राय, उनकी वो रक्षा करते हैं, उनको मतलब गोद में लेते हुए इस तरह से। तो ये जो दृश्य है ये ब्राह्मण लोग देख लेते हैं, जो पिठोरिया के ब्राह्मण थे, जो कि मदरा मुंडा के एक तरह से हम बात करें कि जो पूजा पाठ करने वाले थे, ठीक है, उन्होंने ये दृश्य देख लिया। उसके बाद मदरा मुंडा को, मदरा मुंडा कौन है, तो हमने बोला था मुंडा शासन व्यवस्था, इसके पहले जो शासन व्यवस्था थी उनके अंतिम राजा, और फनी मुकुट राय जो है उनको ये मदरा मुंडा भी गोद लेंगे। तो जैसे ही मदरा मुंडा को ये सूचना मिलेगी, मदरा मुंडा का देखिए कोई बेटा नहीं था, ठीक है, उन्हें बहुत खुशी हुई और उन्होंने क्या किया कि फनी मुकुट राय को गोद ले लिया। प्रसाद उन्होंने समझा कि हमें अब पुत्र की प्राप्ति हो गई, तो यहाँ पे <clears throat> फनी मुकुट राय को उन्होंने गोद अडॉप्ट कर लिया और उसके बाद वही उनका पालन पोषण करते हैं। और आगे चलकर क्या होता है कि सभी मानकियों को बुलाकर, मानकी हमने पिछली वीडियो में बताया था कि मानकी क्या होता है। देखिए हमने बोला था कि एक राज होता है, ठीक है, राज नहीं राज, ठीक है, राज में सबसे जो छोटी इकाई होती है गांव होती है, हमने पिछली वीडियो में बताया था, और कुछ गांव को मिलाकर पट्टी बनती है, ठीक है। तो पट्टी का जो हेड होता है उसको बोलते हैं मानकी, ठीक है। तो मानकी, सभी मानकी को बुलाकर यहाँ पे मदरा मुंडा ने बोला कि हम एक काम करना चाहते हैं कि अब हमारी आयु बहुत हो गई है और फनी मुकुट राय जो है उनको हम <clears throat> अपनी प्रॉपर्टी जो है, अपने राजत्व जो है, अपना उत्तराधिकारी जो है हेरिडेटरी हम लोग मैं, मैं अपना सौंपना चाहता हूँ। देखिए फनी मुकुट राय चूंकि एक अलग दत्तक लिया गया है और वो एक नागवंशी हैं, ठीक है, तो इसलिए आप देखेंगे तो वो एक ट्राइबल नहीं है, ठीक है। मदरा मुंडा क्या एक ट्राइबल नेता, एक जनजातीय नेता है, मगर ये जो फनी मुकुट राय है ये जनजातीय नेता नहीं है, ठीक है। तो पहली बार इसलिए मानकियों को बुलाया गया, नहीं तो ऑटोमेटिक उनका बेटा होता था ऐसा ही ट्रांसफर हो जाता। मगर चूंकि क्योंकि मुंडा जो है वो एक क्या है, एक वंशानुगत पोस्ट है, तो इसलिए आराम से वो ट्रांसफर हो जाता। मगर चूंकि दत्तक लिया है इसलिए सभी मानकियों को बुलाते हैं कि वो लोग गुस्सा ना हो जाए।
तो इस तरह से सभी मान की मान जाते हैं और फनी मुकुट राय जो है वो यहाँ के राजा बन जाते हैं। और वो जो जब राजा बनते हैं इसको बोलते हैं सुतिया नागखंड। ये जो जगह है वो सुतिया नागखंड के नाम से जानी जाती थी, एक राज्य जो कि झारखंड में मतलब थी, जो मुंडाओं ने बनाया था, ठीक है। उसके बाद जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट, अब क्या होता है कि फनी मुकुट राय जो है वो राजा बन जाते हैं। ये राजा कब बनते हैं, देखिए सबसे पहले हम जन्म की बात कर लेते हैं। तो इनका जन्म जो हुआ चौंसठवीं ईस्वी में हुआ था। किसका? फनी मुकुट राय का। मगर इनको राजा की उपाधि हम लोग बात करें तो 83 में मिलेगा आपको, 83 से एक सौ बासठ तक ये शासन करेंगे, ठीक है। नागवंश आपसे सवाल पूछा जाएगा कि नागवंशियों का शासनकाल क्या है, तो आपको चौंसठवीं से ही स्टार्ट कर देना है, 64। क्यों ऐसा सर? आप पूछोगे कि सर इनको जो है 83 में शासन व्यवस्था मिली थी, ठीक है, तो 64 क्यों? देखिए हम नागवंशी इसलिए 64 से मान लेते हैं क्योंकि इनका जन्म 64 में हो गया था। हम ये मान के चल रहे हैं कि 64 में चूंकि इसका आ, मतलब कि जन्म हो गया था तो वहीं से एक वंश की शुरुआत हो गई थी 64 से, इसलिए 64 से ही हम नागवंशियों की शासन व्यवस्था को मान लेते हैं। समझ गए बात यहाँ तक? तो यहाँ तक हमने समझ लिया। और चलिए हम लोग बात करें कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट्स है जिनको आप नोट डाउन कर सकते हैं। देखिए यदि हम लोग बात करें फनी मुकुट राय द्वारा जो है नागवंश की स्थापना की जानकारी जो है हमें कहाँ से मिलती है, तो 1789 में नागवंशी राजा दर्पनाथ शाह, ठीक है, द्वारा भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस को जो है ये दिया गया कि भाई फनी मुकुट राय यहाँ के राजा थे। विद्याभूषण लाल तथा प्रद्युम्न सिंह के अनुसार फनी मुकुट राय ने नागवंशी को छियासठ परगनों में विभाजित किया था, ठीक है, छियासठ परगना थे। हमने देखा था मुंडा शासन व्यवस्था में कि मुंडा शासन व्यवस्था में 21 परगना था, मगर यदि आप नागवंशी शासन व्यवस्था में देखेंगे तो ये जो है छियासठ परगना में विभाजित हो गया था, मतलब इनकी जो जगह थी वो बढ़ गई थी। मुंडा शासन व्यवस्था में जितने भी नियम कानून थे नागवंशी शासन व्यवस्था में बदला नहीं गया, सब सभी को बदला नहीं गया, ठीक है। देखिए मुंडा शासन व्यवस्था में भी महिलाओं को कुछ योगदान नहीं दिया जाता, महिलाएं जो है कोई बैठक में भाग नहीं लेती थी, नागवंशी में भी भाग नहीं लेती थी, ठीक है। तो इस बहुत ज़्यादा परिवर्तन किया नहीं गया, हालांकि कुछ परिवर्तन हुए जैसे कर लेना वगैरह, हालांकि कर लेने की शुरुआत भी काफ़ी बाद हुई मुगलों के समय भी 1585 में। अब आगे की कहानी समझिए। अब यहाँ पे फनी मुकुट राय जो है वो राज कर रहे हैं। अब फनी मुकुट राय जब ये राज कर रहे हैं तो उसके बाद क्या होता है, वो कहानी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए <clears throat> फनी मुकुट राय राज कर रहे हैं और वो किसी से टैक्स नहीं ले रहे हैं। आगे जितने भी राजा होंगे, कौन कौन से राजा होंगे मैं आपको दिखा दूंगा लिस्ट, और अभी कौन राजा लास्ट जो है 2014 में जिनका देहांत हुआ है उनकी भी हम लोग बात करेंगे यहाँ पे। तो <clears throat> जितने भी राजा हुए यहाँ पे किसी ने टैक्स लेने का काम, मतलब आम जनता से टैक्स नहीं लेते थे, मगर मुगलों का आक्रमण 1585 में होता है। 1585 में ही मुगलों का आक्रमण यहाँ पे हो जाता है और उसके बाद मुगल जो है डिमांड करते हैं मालगुजारी का कि भाई हमें टैक्स दो।
ये जो नागवंशी शासक है यहाँ पे वो नहीं मानते हैं और इसी कारण से दुर्जन साल दुर्जन साल जो कि एक नागवंशी शासक हैं उनको कैद कर लिया जाता है जहांगीर के समय में। जहांगीर के समय में जब दुर्जन साल को कैद कर लिया जाता है, ग्वालियर का किला जो है उसमें जब उन्हें बंद कर दिया जाता है तो <clears throat> यहाँ पे बंद करने के बाद 12 साल तक उनको छोड़ा नहीं जाता है। उसके बाद जब बहुत स्थिति खराब हो जाती है कि झारखंड को जो है जो एक नागवंशी शासन व्यवस्था चली आ रही है तो सभी लोगों को कैसे उनके जो है शासन व्यवस्था चलाई जाए, कैसे उनकी सारी डिमांड को पूरी की जाए, जितने भी उनके अंदर में रहते थे, जितने भी जनता रहती थी, इस इन सबको देखते हुए <clears throat> दुर्जन साल ने लास्ट में क्या किया, एक्सेप्ट कर लिया कि चलिए हम आपको टैक्स देंगे और 6000 वार्षिक कर, ठीक है, 6000 रुपया वार्षिक कर, उस टाइम में 6000 समझिए कितनी वैल्यू <clears throat> मतलब वैल्यू होगी, अभी भी 6000 की काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है, तो उस टाइम में कितनी वैल्यू होगी, तो 6000 कर जो है देकर कहा कि चलिए ठीक है, ये बात है 1616 की, जहांगीर के समय की, कि कहा चल चलिए ठीक है हम आपको कर देंगे, और इस, इसके बाद जो है छोड़ दिया जाता है दुर्जन साल को। इसके बाद की कहानी बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से आपके एग्जाम में सवाल पूछें, तो एक एक पॉइंट जहां से सवाल बनेंगे वो सारी हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। देखिए अब अंग्रेजों को दीवानी जो है सत्रह सौ पैंसठ को मिलती है, आपको पता होगा, और इसकी कहानी बहुत सिंपल सी है। देखिए सत्रह सौ सत्तावन में आपको पता है बैटल ऑफ प्लासी होती है, प्लासी का युद्ध होता है नवाब सिराजुद्दौला और क्लाइव लॉयड मतलब रॉबर्ट क्लाइव के बीच में। अब उसके बाद सत्रह सौ चौंसठ में और एक महत्वपूर्ण लड़ाई होती है जिसका नाम है बैटल ऑफ बक्सर, बक्सर की लड़ाई। बक्सर की लड़ाई किसके बीच होती है, तो इसमें हेक्टर मुनरो रहता है। उसके बाद हम लोग बात करें तो इसमें आपको देखने को मिलेगा कि बंगाल का जो पहले नवाब था जो कि मिर्जाफर था, ठीक है, आपको वहां पे वो देखने को मिलेगा। उसके बाद हम लोग बात करें कि यहाँ पे अवध का नवाब आपको देखने को मिलता है और जो मुगल हैं करते हैं अंग्रेजों के खिलाफ, और फाइनली जो है इसमें अंग्रेजों की जीत हो जाती है और ये अंग्रेजों की बहुत ही वास्तविक जीत थी। मतलब यहाँ पे अंग्रेजों ने अब ने जो है अपना सामर्थ्य दिखाया था। देखिए सामर्थ्य इसलिए कि सत्रह सौ सत्तावन में जो लड़ाई हुई थी, हम बात करते हैं बैटल ऑफ प्लासी की, वो षड्यंत्र के कारण जो है जीत लिया गया था। रॉबर्ट क्लाइव ने अपना चतुराई दिखाया था और अपने पक्ष में जो है सिराजुद्दौला के जो सैनिक थे उनके जो <clears throat> अपने पक्ष में कर लिया था घूस देकर। मगर यहाँ पे सत्रह सौ चौंसठ की जो लड़ाई होगी बैटल ऑफ बक्सर, इसमें किसी को अपने पक्ष में करेंगे नहीं, ठीक है, अपनी सामर्थ्यता का यहाँ पे परिचय देते हुए वो <clears throat> जो है जीत जाएंगे यहाँ पे। उसके बाद सत्रह सौ पैंसठ में जो है <clears throat> आपको देखने को मिलेगी एक तो इलाहाबाद की संधि और साथ ही साथ बंगाल की दीवानी जो है वो अंग्रेजों के हाथ में चली जाएगी।
बंगाल की दीवानी का मतलब क्या है? बंगाल की दीवानी का मतलब है कि बंगाल का जो टैक्स कलेक्शन है वो कौन करेगा? तो अंग्रेज लेगा, ठीक है। अंग्रेजों के हाथ में टैक्स कलेक्शन की पूरी जिम्मा चली जाएगी। तो यहाँ पे <clears throat> ये एक इंपॉर्टेंट है, हम इसको हिस्ट्री के ये में डिटेल में समझेंगे कि कैसे ये दोहरी शासन व्यवस्था है, बहुत सारी चीज़ें हैं, हम लोग इसको डिटेल में बाद में समझेंगे। तो यहाँ तक हमने समझा। अब टैक्स कलेक्शन का जैसे ही अंग्रेजों के पास पावर आ गया, मुगल काल में हमने बोला था अभी कि मुगल काल में यहाँ से मालगुजारी जो है लिया जाता था। अब अंग्रेजों ने भी सोचा कि हम कैसे लें, तो सत्रह सौ पैंसठ में जैसे ही मुगल से जो है ट्रांसफर हो जाती है किसकी, तो यहाँ पे सत्रह सौ पैंसठ में अंग्रेजों के हाथ में टैक्स कलेक्शन जैसे ही आता है, वो यहाँ पे धावा बोलते हैं और बोलते हैं कि हमको टैक्स कलेक्शन चाहिए, मगर ये टैक्स कलेक्शन हो नहीं पाता है ठीक से। तो सत्रह सौ तिहत्तर तक जो है यहाँ पे कोई भी आपको नियमित कर इनको नहीं मिला। उसके बाद क्या हुआ कि छोटा नागपुर खास के लिए एस जी विटली को जो है वो प्रथम सिविल कलेक्टर जो है, कलेक्टर का मतलब क्या होता है, आपने कलेक्टर वर्ड सुना होगा, ठीक। तो कलेक्टर जो है यहाँ पे क्यों होता था, कलेक्टर का काम होता था कलेक्शन करना। कलेक्टर उसी से नाम आया है कि जितने भी रेवेन्यूज वगैरह हैं, टैक्स हैं, वो आप कलेक्शन करिए। तो वो जो है प्रथम जो है सिविल कलेक्टर किसको बना दिया गया, तो यहाँ पे एस एस जी विटली। तो यहाँ से सवाल बन सकता है कि छोटा नागपुर के लिए सबसे जो पहला जो कलेक्टर था सिविल, वो कौन था, तो एस जी विटली था। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। लेकिन इसने भी कर संग्रह पाने में सफलता प्राप्त नहीं करी। उसके बाद क्या हुआ कि अंग्रेजों ने कर वसूलने के लिए और भी अपने दिमाग लगाए। फाइनली सत्रह सौ तिरानवे में जो है परमानेंट सेटलमेंट होता है, जिसे हम स्थायी बंदोबस्त कहते हैं। स्थायी बंदोबस्त में क्या होता है कि जो जमीनें हैं, जितनी भी जमीनें हैं, उस जमीनों का मालिक जो है वो जमींदारों को बना दिया गया कि भाई आप इसके मालिक हो गए, आप क्या करिएगा कि <clears throat> यहाँ पे आप टैक्स कलेक्शन करके लाइए। और यहाँ पे एक टाइम दे दिया जाता था, सनसेट का इसको रूल भी बोलते हैं हम लोग, कि एक टाइम दिया जाता था कि अंग्रेजों को इस टाइम तक टैक्स जमा करना है, यदि जमा नहीं कर पाएंगे तो वो जो जमीन है वो जमींदार से भी छीन ली जाती थी, ठीक है। तो ये सत्रह सौ तिरानवे में हुआ था। और इसी के क्रम में जो जमींदार किन्हें बनाया गया झारखंड में, तो झारखंड में जितने भी मुंडा थे, ठीक है, जो कि शासन कर रहे थे, उनको जमींदार बना दिया गया, ठीक है। अब जमींदार जैसे ही बनाया गया, उनकी पावर तो खत्म हो गई। अब एडमिनिस्ट्रेटिव जो पावर है, मतलब कि शासन करने की पावर अब जमींदार के पास रही नहीं, वो सिर्फ एक तरह का टैक्स कलेक्शन करते थे और वो जो है अंग्रेजों को देते थे और उसमें अपना जो है फायदा, वो अपना जो जो भी परसेंटेज होता था वो रख लेते थे। करते हैं कि आखिर जो nagvanshi shasan vyavastha में जितने भी राजा हुए हैं उसकी लिस्ट क्या है। तो पहला जो राजा है वो राजा फनी मुकुट राय है, चौंसठ से एक सौ बासठ तक ये पूरी लिस्ट मैंने दिखाई गई है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद हम जिसकी बात कर रहे थे कि कर्ण कहाँ से, देखिए यहाँ से यहाँ पूरा पढ़िएगा तो राय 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 स्टार्ट होगा, यहाँ पे बदल जाएगा कर्ण, भीम कर्ण, ठीक है, भीमकर्ण। तो भीमकर्ण जो है यहाँ पे आप देखेंगे कि ये पहला राजा होगा जो अपने कर्ण की उपाधि लेगी। और हमने बोला था कि अभी ये भीमकर्ण जो है कर्ण की उपाधि कहाँ से लेता है, तो कलचुरियों से जो है, कलचुरी कलचुरी जो शासक थे उनको उनको हरा कर, ठीक है, भीम सेन ने जो है राजा भीम ने उनको हराया। उसके बाद उनमें जो है कर्ण की उपाधि रहती थी और उन्होंने लगा कि भाई बहुत अच्छा उपाधि है, हम भी ले लेते हैं, तो इस प्रकार से कर्ण की उपाधि उन्होंने ले ली, ठीक है। तो हम इसको डिटेल में आगे हम जब हिस्ट्री पढ़ेंगे, जनजातीय वाले जो हम क्षेत्र राजवंश पढ़ेंगे तो उसको उसमें हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। आगे हम लोग बात करेंगे तो अभी जो फाइनल लास्ट जो राजा है नागवंशी शासन व्यवस्था के जो लास्ट राजा हैं वो कौन होंगे। हालांकि नागवंशी राज जो शासन व्यवस्था है वो कब खत्म हो गई, तो जैसे ही जमींदार बने सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त आया, उसके बाद जो उनकी शासन की पावर है वो खत्म कर दी गई थी, ठीक है, आप समझ गए होंगे। मगर नागवंशी जो पूरा वंश है वो तो सब चला आ रहा है ना, जैसे मैं पाठक हूँ तो मेरा वंश पूरा चला जाएगा आगे भी, ठीक है। तो इस प्रकार से वो शासन जो उनका जो वंश है वो चला जा रहा है, तो यही चीज़ हुई। और जो अंतिम जो है थे वो 1931 से 2009 जुलाई 2014 को जो है इनका देहांत हुआ और 1950 से बावन तक उनकी शासन चली। हालांकि 2014 में जो है इनकी यहाँ पे मैं दिखा दूँ लाल चिंतामणि, ठीक है, लाल चिंतामणि नाथ शाहदेव, ठीक है, इनका जन्म 1931 को हुआ था, 2014 में इनका देहांत हुआ। और ये छोटा नागपुर के जो है अंतिम नागवंशी महाराजा थे और ये जो है एमएलए भी रह चुके हैं। ये उन्नीस सौ सत्तावन में रांची विधानसभा क्षेत्र से, जो जब उस टाइम में बिहार हुआ करता था, उन्नीस सौ सत्तावन की हम बात कर रहे हैं, तो बिहार विधानसभा में जो है सबसे कम उम्र के विधायक थे ये। बाद में उन्हें कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में बिहार विधान परिषद के लिए चुना गया। विधान परिषद मतलब समझ रहे हैं आप, ठीक है। संचित बीमारी के बाद 9 जुलाई 2014 को इनकी जो इनका जो है निधन हो गया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.